तो देखिए, एक बात तो क्लियर है कि योगी आदित्यनाथ सरकार अब रोजगार के मुद्दे को लेकर के काफी ज्यादा चिंतित दिखाई दे रही है। आप लोगों को पता होगा योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से एक ऑर्डर जारी कर दिया गया है जिसमें उन्होंने कहा कि जितने भी रिक्त बचे हुए पद हैं तमाम विभागों में, उन तमाम रिक्त पदों का ब्यौरा जल्द से जल्द तैयार किया जाए और चयन प्रक्रिया सुनिश्चित की जाए ताकि अधिक से अधिक युवाओं को रोजगार मिल सके। ऐसे में हम बात कर रहे हैं supertet परीक्षा की, जिसको लेकर के भी काफी ज्यादा आशंका ये जताई जा रही है कि supertet भी जल्द से जल्द आप लोगों को देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो अब एक सवाल काफी ज्यादा सामने निकल करके आ रहा है कि जब नए आयोग से supertet की परीक्षा कराई जाएगी, क्योंकि अभी तक जो supertet की परीक्षा कराई जा रही थी वो पीएनपी आयोग से कराई जा रही थी, और आयोग को बदलने का फैसला क्यों लिया गया? आयोग को बदलने का फैसला इसलिए लिया क्योंकि पीएनपी जब जब परीक्षा कंडक्ट कराता था उस पर हमेशा एलिगेशन लगते थे कि परीक्षा में कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो जाती है, या तो पेपर आउट हो जाता है या फिर तमाम तरीके की उस पर गड़बड़ियों के आरोप लगते आए हैं। तो ऐसे में एक फेयर परीक्षा कराने के लिए एक नए आयोग के गठन की बात सरकार ने की थी पिछले साल, जो कि आप लोगों का था शिक्षा चयन आयोग। तो शिक्षा चयन आयोग से नया supertet आएगा, ये बात बिल्कुल क्लियर है। तो ऐसे में एक सवाल काफी ज्यादा सामने निकल करके आ रहा है, तो क्या गुणांक को हटा दिया जाएगा? मतलब क्या एकेडमिक खत्म हो जाएगी और क्या अब केवल और केवल मेरिट के बेसिस पर सिलेक्शन होगा? तो देखिए आखिरकार इसमें कितनी रियलिटी है और आखिरकार जो स्टूडेंट है इसके बारे में क्या सोचते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, एक चीज तो बिल्कुल क्लियर है कि नए आयोग से परीक्षा होगी, ये बात बिल्कुल स्पष्ट है। ठीक है, पुराने जो पीएनपी आयोग था, पीएनपी आयोग के द्वारा जो बनाया गया नियम था उसमें यह था कि एकेडमिक जुड़ेगी आपकी, ठीक है, और प्लस आप लोगों का क्या होगा, साठ परसेंट जो आपके पेपर में जो नंबर आए हैं उसके बेसिस पर आप लोगों को सिलेक्शन दिया जाएगा। ये पुरानी चयन प्रक्रिया थी। पॉसिबिलिटी है काफी हद तक तय कि चयन प्रक्रिया में भी बदलाव होगा। ठीक है, तो अगर अभी तक की बात करें तो अभी तक बहुत सारे न्यूज़पेपर इस बात को स्पष्ट कर रहे हैं कि नए आयोग से अगर भर्ती होती है तो चयन प्रक्रिया में भी बदलाव होगा। बहुत सारे अखबारों की अगर हम बात करें, जिसमें से कुछ यहाँ पे कटिंग भी आप लोगों के सामने है, वो ये कह रहे हैं कि नब्बे फीसदी जो है वो लिखित परीक्षा के अंक होंगे और इंटरव्यू भी हो सकता है, इंटरव्यू हो सकता है। ठीक है, अब कुछ अखबार ये भी कह रहे हैं कि मेरिट के बेसिस पर सिलेक्शन होगा, अब इसमें एकेडमिक हटा दी जाएगी। ठीक है, देखो ये हम क्लियर नहीं है क्योंकि आयोग अभी कार्य नहीं कर रहा है। ठीक है, ये केवल और केवल संभावनाएं जताई जा रही हैं। अगर हम बात करें इन पेपरों का जो भी सार है वो ये है, देखिए ये खबर क्यों दे रहे हैं, आप लोगों को पता होगा अपने आसपास में जितने भी राज्य हैं, चाहे अभी रिसेंटली में बिहार में भर्ती आई है बहुत सारी supertet की, ठीक है, चाहे आपकी मध्य प्रदेश हो, चाहे आपका राजस्थान हो, ऐसा कोई भी स्टेट नहीं है जहां पर एकेडमिक जुड़ती हो।
ठीक है, अकेडमिक नहीं जुड़ती है, ठीक है। तो ऐसे में काफी हद तक चांस है, काफी हद चांस है, ठीक, कंफर्मेशन नहीं है, चांसेस हैं कि शायद अकेडमिक को हटा दिया जाए। और हटाने से होगा क्या, देखिए हटाने से होगा ये कि आप लोगों को एक समान अवसर मिलेगा। मतलब ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट थे जिन स्टूडेंट्स का गुणांक कम था तो उनके मन में हमेशा डाउट रहता था क्या मैं supertet की तैयारी करूं या ना करूं, अगर मैं पेपर में अच्छे नंबर ले भी आता हूं तो मेरा गुणांक कम है तो मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, तो डाउट होता था। अगर अकेडमिक हट जाती है तो हंड्रेड परसेंट जो चीजें हैं वो केवल और केवल पेपर पर डिपेंड होंगी। अगर आप पेपर में अच्छा स्कोर कर पा रहे हो तो आपको नौकरी मिलेगी, अन्यथा की स्थिति में आपको नौकरी नहीं मिलेगी, ठीक है। ठीक भी है, काफी ऐसे एग्जाम हैं, आपको पता होगा कि मैक्सिमम एग्जाम इसी प्रोसेस पर कंडक्ट कराए जाते हैं, जबकि पीएनपी पहली बार ये नियम लेकर के आया था कि एकेडमिक को भी हमको जोड़ना है, ठीक है। अगर हम बात करें तो शिक्षक और जो शिक्षक हैं वो इसके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। तो देखिए, जो अगर हम बात करें, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो इस बात को लेकर के राजी हैं कि गुणांक को हटा देना चाहिए। अगर हम बात करें सर्वे की, हमने कंडक्ट कराया था 10-12 घंटे पहले का सर्वे का स्क्रीनशॉट है, आप खुद जाकर के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। तो वहां पे चौंसठ परसेंट स्टूडेंट इस बात के लिए राजी हैं कि हाँ एकेडमिक को हटा देना चाहिए, और 36 परसेंट स्टूडेंट राजी हैं कि नहीं, यथा स्थिति को बरकरार रखा जाए, ठीक है। तो आपके मन में आखिरकार क्या है, क्या गुणांक को हटा देना चाहिए या फिर गुणांक की प्रक्रिया को जारी रखा जाना चाहिए? आपके मन में क्या चीज है, आप लोग कमेंट के माध्यम से अपनी राय रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो वक्त ही बताएगा, बट पॉसिबिलिटी काफी हद तक ये है कि शायद गुणांक की प्रक्रिया को हटा दिया जाए, क्योंकि जब से गुणांक जुड़ा है तब से ही इसका विरोध होना स्टार्ट हो गया था, ठीक है। आप आखिरकार क्या चाहते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और देखिए supertet के लिए ऑलरेडी क्लासेस स्टार्ट कर दी गई हैं, रात को साढ़े आठ बजे अपनी क्लासेस होती हैं और वो बिल्कुल निःशुल्क हैं, अगर आप चाहें तो उससे जुड़ सकते हैं, ठीक है। और आपके मन में फिर भी कोई भी संदेह है supertet, यूपी टेट, सी टेट परीक्षा को लेकर के, इसके अलावा किसी भी शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर के, तो आप इस नंबर पर जो आपको नीचे दिख रहा है इस पर आप व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके अपना सवाल पूछ सकते हैं।